कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव, आप मेरे साथ देख रहे हैं प्राइम टीवी। दोस्तों, 2021 का आज आखिरी दिन है और चूंकि हर साल का आखिरी दिन कुछ अनुभव देके जाता है और कुछ ऐसी बातें देके जाता है जिससे आदमी को अनुभव मिलता है और साथ ही साथ इस जो शाम है इसका शाम का विशेष महत्व भी रहता है कि शाम पर हमेशा लोग अपने पुराने वक्त को भूलते हैं और इस शाम के साथ अगले जो दिन होता है, नया सूरज निकलता है, उसको बेहतर बनाने का एक निश्चय करके आने वाले साल में जाते हैं। कहते हैं ना, ये साल नया आएगा, पुराना साल जाएगा, दिया कुछ दर्द तो कुछ हंसी भी देकर जाएगा। संगीत के साथ बना लेंगे इस हर लम्हे को यादगार, जिससे अगले साल केवल मुस्कुराहट ही देके जाएगा और केवल मुस्कुराहट ही फैलाएगा। इस शाम को और यादगार बनाने के लिए हमारे साथ मौजूद है श्वेता श्रीवास्तव मधुर जी, जो कि जानी मानी कवयित्री हैं। तो इस शाम को विशेष रूप से रंग देने के लिए श्वेता जी अपनी कुछ जो उनकी रचनाएं हैं उसे शुरुआत करेंगी। श्वेता जी, आपका हमारे कार्यक्रम में स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया।
तो नववर्ष है तो मानते हैं क्या कुछ बेहतर होगा आपके द्वारा इस नववर्ष को लेके जो कल शुरू होने वाला है और 2021 की आखिरी शाम है, तो क्या कुछ सुनाएंगी और क्या कुछ गजलें आपके रहेंगी, तो शुरुआत करते हैं।
जी। जी। बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। अब शाम का जो आगाज़ है वो किया जाए।
जी।
बिल्कुल। आ, मैं कुछ अपनी रचनाएं हैं जो कि आपने बहुत जल्दी जल्दी मुझे बोला था कि जल्दी जल्दी आइएगा और जल्दी जल्दी आप, तो मैंने फटाफट कुछ लिखा है, एक दो छंद हैं, कुछ गज़लें हैं, आप सभी के सामने रखती हूँ, सुनिएगा।
जी। जी, जी। जी।
सुबह हो या शाम हो, चाहो आठों धाम हो, सुबह हो या शाम हो, चाहे आठों धाम हो, मन में बस यही कामना बनी रहे। प्रफुल्लित मन हो, चाहूं और उमंग हो, खुशियों से भरी हर भावना बनी रहे। मंदिर हो मस्जिद चाहे गुरुद्वारा फिर, मंदिर हो मस्जिद चाहे गुरुद्वारा फिर, देश प्रेम की बस धारणा बनी रहे। और नौ वर्ष लेकर आए खुशियां पार ये, जन जन में सद्भावना बनी रहे, जन जन में सद्भावना बनी रहे।
तो बहुत शानदार सद्भाव की भावना से ओतप्रोत आपने अपनी कुछ पंक्तियां और कुछ छंद सुनाए हैं।
जी।
श्वेता जी, कि हमेशा कोई भी जब कवयित्री होता है, कोई भी विशेष हुनर वाला शख्स होता है, तो उसकी कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो उसकी फेवरेट होती हैं, मस-, पसंदीदा होती हैं।
जी।
जैसे मैं हूँ तो मेरे भी कुछ, अ, पत्रकारिता में कुछ चीज़ें मेरी फेवरेट हैं, कुछ गज़लें हैं या कुछ गाने मेरे फेवरेट हैं, तो ऐसी आपकी ऐसी कौन कौन सी पंक्तियाँ हैं, मैं उन पंक्तियों को सुनना चाहूँगा, उन छंदों को सुनना चाहूँगा, उन गज़लों को सुनना चाहूँगा जो हमेशा आप गुनगुनाया करती हैं, उनको गुनगुनाने के साथ आप में एक अलग सा ही उत्साह जागृत होता है।
हम्म। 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 जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मूलतः मैं श्रृंगार की कवित्री हूँ, गज़ल और गीत आ, मैं ज़्यादा लिखती हूँ। तो सुनिएगा, आप सभी के सामने एक मुक्तक और रखती हूँ, उसके बाद से फिर मैं गज़ल आपको सुनाऊंगी। बदलती ख्वाहिशें जैसे बदल तुम भी नहीं जाना, बदलती ख्वाहिशें जैसे बदल तुम भी नहीं जाना, भले देरी से ही आओ मगर तुम लौट के आना। देखिए शाम को बुलाया जा रहा है कि जो लोग रूठे हैं ना वो वापस आ जाएं। बदलती ख्वाहिशें जैसे बदल तुम भी नहीं जाना, भले देरी से ही आओ मगर तुम लौट के आना। संभाले हमने रखी है हजारों तारीखें अब तक, जरा सा मन बदल के तुम हर एक वादा निभा जाना। देखिए नए साल में आपसे वादा लिया जा रहा है कि अब वादा निभा ही दीजिए अब आप।
बहुत बढ़िया श्वेता जी, बहुत अच्छा जो पंक्तियां हैं। जाहिर तौर से बात है कि श्रृंगार और जिस तरह से आप एक विशेष रस की कवित्री है, जैसे आपने बताया श्रृंगार रस की आप हमेशा रचनाएं करती हैं, कुछ कुछ ऐसी रचनाएं सुनाइए जो बहुत ही आपके जीवन में बहुत महत्व रखती हैं और जब भी कहीं भी अगर जाती है आप काव्य पाठ के लिए या कहीं आपका आमंत्रण आमंत्रण होता है तो उस कार्यक्रम में उन रचनाओं को जरूर प्रस्तुत करती हैं, तो मैं उन रचनाओं को सुनना चाहूँगा।
जी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आ, कुछ कविताएं, कुछ गज़लें हैं मेरी जो मैं मूलतः मुझे बहुत पसंद है और आ, वो बहुत सराहा भी गया है और भी जगह पे। तो एक मुक्तक आप सभी के सामने पढ़ रही हूँ कि दो कांधों पे लाखों गम उठाना बहुत दुश्वार है सबसे निभाना, कि दो कांधों पे लाखों गम उठाना बहुत दुश्वार है सबसे निभाना, सफ़र है हर कदम पर मुश्किलें हैं, सफ़र है हर कदम पर मुश्किलें हैं, हमारा काम है बस चलते जाना, हमारा काम है बस चलते जाना।
क्या बात, क्या बात है, बहुत शानदार आपकी रचना रही।
बहुत बहुत शुक्रिया
चूंकि एक महिला है, आपने देखा जिस तरह से आज राजनीति में और तमाम ऐसी जगह पर महिलाओं को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है, जो महिलाओं का जो नेतृत्व है वो लगातार बढ़ रहा है, तो महिलाओं पर अगर आपने कोई रचना की हो तो मैं उसको जरूर सुनना चाहूँगा, हमारे दर्शक भी सुनना चाहेंगे कि महिला प्रधान जो ऐसी आपकी रचना हो।
जी। जी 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 जी।
जी।
आ, एक बहुत ही शानदार मुक्तक है मेरा, और उसके बाद से मैं एक गज़ल आप सभी के सामने पहले मैं गज़ल सुना देती हूँ आप सभी को, जो कि सबके लिए कनेक्टेड है, सब लोग सुनना चाहते हैं उस चीज़ को। सुनिएगा। <clears throat> बात दिल की कभी तुम कहा मत करो, बात दिल की कभी तुम कहा मत करो, भावना में कभी तुम बहा मत करो, कि ध्यान सबका, हाँ बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है, कि ध्यान सबका यहाँ बस गिराने में है, ध्यान सबका यहाँ बस गिराने में है, राह उनकी बताई चला मत करो, कि बात दिल की कभी तुम कहा मत करो, भावना में कभी तुम बहा मत करो, कि ध्यान सबका यहाँ बस गिराने में है, ध्यान सबका यहाँ बस गिराने में है, राह उनकी बताई चला मत करो। ये जो कोविड, अ, जो काल आया हम लोगों का, बहुत कुछ बदल के गया है, बहुत यहाँ पे बहुत लोग के साथ बहुत कुछ हुआ है।
जी।
तो ये, अ, शेर बतौर ख़ास उस चीज़ के लिए है कि जितना हम लोग समझते हैं अपने जीवन में कि अब तलक ना मरा तो अमर तू नहीं, अब तलक ना मरा तो अमर तू नहीं, तुम गलत फहमियों में रहा मत करो, कि जो भी कहना हो कह दो मेरे सामने। ये सारे व्यूअर्स जितने भी हैं ये, अ, जो शेर है वो कह सकते हैं, डॉक्टर श्वेता के तरफ से आप सभी के नाम पे है ये, कि जो भी कहना हो कह दो मेरे सामने, पीठ पीछे शिकायत किया मत करो, कि जो तुम्हें, कि जो तुम्हें छोड़ कर है गए राह में, जो तुम्हें छोड़ कर है गए राह में, याद में उनके तुम अब जला मत करो। कि देखिए श्वेता क्या कहती है कि हम चाहे जितना भी ऊंचा उठ जाएं, जितना भी बड़े इंसान बन जाएं, लेकिन अपना घर हमेशा याद रहता है। कि लौट कर श्वेता तुम घर ही आना सको, लौट कर श्वेता तुम घर ही आना सको, इतनी ऊंची उड़ाने भरा मत करो, कि बात दिल की कभी तुम कहा मत करो, भावना में कभी तुम बहा मत करो।
बहुत अच्छी रचनाएं सुनाई श्वेता जी, पर होता क्या है कि जब शाम एक शाम गजलों के नाम है तो उस शाम को कुछ समय में ही ख़त्म नहीं किया जा सकता है। तो निश्चित रूप से जिस तरह से आप सुना रही हैं तो हर एक शब्द के साथ, हर एक गज़ल के साथ हमारे दर्शकों की जो रुचि है वो लगातार बढ़ती जा रही है। क्योंकि जो भी रचना आपने सुनाई है वो दिल को उसके बिल्कुल छू लिया है, मर्मस्पर्शी रचनाएं आपकी रही हैं। तो कुछ और ऐसी रचनाओं को सुनना चाहेंगे हमारे दर्शक, जिससे कि उनका जो आने वाला साल है वो बेहतर हो और इस साल के जो दर्द है या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनने दिल को दुखी किया है, उस दर्द को कम किया जा सके।
जी, इस बात पे मुझे एक बात याद आ गई है। मेरा एक मुक्तक है जो मैं आपके चैनल के माध्यम में कहना चाहूँगी कि हमारे दिल ने सब कब, हमारे दिल ने कब सबको है माना, हमारे दिल ने कब सबको है माना, तुम्हारा गम फ़कत हमको दिखाना। तुम्हारे दिल ने कब सबको है माना, तुम्हारा गम फ़कत हमको दिखाना। किसी को कुछ बुरा लगता नहीं है, किसी को कुछ बुरा लगता नहीं है, लगा रहता है आना और जाना।
क्या बात है, बहुत शानदार, बहुत शानदार आपने रचना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया।
श्वेता जी, जिस तरह से आपने बताया कि महिलाओं पे आपने बताया है, और आज के समय में आप देख रहे हैं जिस तरह से संयुक्त परिवार है वो संयुक्त परिवार की धारणा लगातार खत्म होती जा रही है। हम देखते हैं कि परिवार अपने अपने जो बूढ़े बुजुर्ग हैं उनको छोड़कर लोग चले जाते हैं, और ये बड़ा छोटा मुद्दा नहीं, बहुत बड़ा मुद्दा है। हमेशा ही हम देखते हैं कि जो पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी है, वो हमारी जो बुजुर्ग पीढ़ी है उसकी तरफ ध्यान नहीं देते हैं। वो आज भी वो अपने आप को अकेला महसूस करते हैं। तो निश्चित रूप से ये जो रचना होती है करुण रस से संबंधित होती है, तो अगर इस पर आपको कोई आप, आपने मुक्तक या रचना की हो तो कुछ पंक्तियाँ जरूर सुनना चाहूँगा।
<laughs> इस पे तो ये बहुत विस्तृत है ये चीज़, आ, लेकिन मैं यही कहना चाहूँगी कि न जाने क्यों वीरान से लगती है ज़िंदगी, खाली खाली मकान से लगती है ज़िंदगी। न जाने क्यों वीरान से लगती है ज़िंदगी, खाली खाली मकान से लगती है ज़िंदगी। कभी होशियार हो जाती है दुनिया की तरह, कभी होशियार हो जाती है दुनिया की तरह, कभी बिल्कुल नादान से लगती है ज़िंदगी।
बहुत बेहतर श्वेता जी, बहुत शानदार आपने बताया, बहुत शानदार आपने बताया है।
बहुत शुक्रिया आपसे, बहुत शुक्रिया।
श्वेता जी, अभी तो आप बताया श्रृंगार रस, श्रृंगार रस है प्रेम की भी श्रृंगार रस में पूरी पूरी अभिव्यक्ति होती है कि बिना प्रेम के श्रृंगार रस को मानना ही व्यर्थ है।
जी। जी।
तो निश्चित रूप से श्रृंगार रस और प्रेम का एक साथ रहता है। कहते हैं प्रेम से ही श्रृंगार रस का जन्म होता है और और प्रेम के बिना श्रृंगार रस की जो स्वीकृति है वो हो ही नहीं सकती है।
जी।
तो प्रेम से संबंधित अगर कोई ऐसी रचना आपने की हो।
हाँ, एक दो रचना मैं आप सभी को सुनाती हूँ कि अकेले बैठती हूँ जब,
जी जी।
अकेले बैठती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, अकेले बैठती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, मैं खुद को सोचती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, अकेले बैठती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, मैं खुद को सोचती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, मेरी खातिर तड़पता है ज़माना बात हो जाए, मेरी खातिर तड़पता है ज़माना बात हो जाए, मगर मैं चाहती हूँ जब तुम्ही से बात होती है, अकेले बैठती हूँ जब तुम्ही से बात होती है। बहुत शुक्रिया आप सभी का।
बहुत शानदार श्वेता जी की आपने कहा एक रचना और सुनाएंगी, तो ये रचना और प्रेम से बड़ी सुनना चाहूँगा।
<laughs> बिल्कुल।
<laughs>
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। आ, एक रचना और है, चूँकि प्रेम है तो दर्द भी है, तो आ, वही एक रचना मैं आप सभी के सामने आ, रखना चाहूँगी। देखिए, जब प्रेम की बात करते हैं फिर वियोग भी आता है, तो एक गज़ल उसी के नाम में रख रही हूँ, सुनिएगा, पढ़ती हूँ, आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा, सुनिएगा। सब गमों का मज़ा हम उठाते रहे, सब गमों का मज़ा हम उठाते रहे, रूठते वो रहे हम मनाते रहे, सब गमों का मज़ा हम उठाते रहे, रूठते वो रहे हम मनाते रहे, तुम भले जान लो आँख से रोई हूँ, तुम भले जान लो आँख से रोई हूँ, होठ मेरे सदा मुस्कुराते रहे। एक गज़ल फिर कही है तेरे नाम की, एक गज़ल फिर कही है तेरे नाम की, याद जब आए तब गुनगुनाते रहे, जिंदगी मौत के बीच में रात दिन, जिंदगी मौत के बीच में रात दिन नाम लेकर तेरा हम बुलाते रहे, जो हमें आंसुओं से भिगो कर गया, जो हमें आंसुओं से भिगो कर गया, जिंदगी भर उसे हम हंसाते रहे। खुश रहेगा हमेशा यही सोच कर, खुश रहेगा हमेशा यही सोच कर, दिल को अपने सदा हम दुखाते रहे। इश्क में हार का भी है अपना मज़ा, इश्क में हार का भी है अपना मज़ा, इसलिए हम उसे ही जिताते रहे। सब गमों का मज़ा हम उठाते रहे, रूठते वो रहे हम मनाते रहे।
श्वेता श्वेता जी, जैसा कि आपने बताया कि जानकारी है कि शायद आप डॉक्टर हैं, डॉक्टर श्वेता श्रीवास्तव, तो डॉक्टर के पेशे से थोड़ा सा आपकी ज़िंदगी में जाना चाहेंगे दर्शक कि डॉक्टरी पेशे से जो आपका ये कवित्री जो आपका करती हैं, रचनाएं करती हैं और लोगों को कहते हैं संगीत के माध्यम से, अपनी कविताओं के माध्यम से लोगों के दर्द को कमी करती हैं और बताती हैं किस तरह दुनिया और बेहतर हो सकती है, क्योंकि प्रेम और सौहार्द फैलाना ही हर एक रचनाकार की एक नेतृत्व होता है और इसकी जिम्मेदारी होती है।
जी। <laughs>
तो अपने बारे में कैसे बताएंगे, थोड़ा मैं जानना चाहूँगा कि कैसे क्या शुरुआत हुई इसकी।
बिल्कुल। आ, ये एक लंबी कहानी है। मैं बचपन से लिखती थी और आ, फिर 2016 से मुझे एक आ, अच्छा मंच मिला। आ, कुछ मैं पहले गद्य लिखती थी, फिर धीरे धीरे पद्य लिखने लगी। गद्य जब मैं लिखती थी तो शॉर्ट स्टोरी और संस्मरण लिखती थी, तो वो फिर बाहर छपने लगे, लोगों को अच्छा लगने लगा, तो फिर वो सिलसिला जो है वो शुरू हो गया। फिर पीछे पलट के नहीं देखा, अब पूर्णतः साहित्य की तरफ समर्पित है।
हर एक कलाकार या हर एक रचनाकार की ज़िंदगी में एक गुरु की महिमा बहुत महत्वपूर्ण होती है। तो हर एक इंसान का एक गुरु होता है जो जिसके माध्यम से वो सीखता भी है और उनको अपना एक प्रकार प्रेरणा मानता, प्रेरणा स्रोत मानता है कि हमारे प्रेरणा स्रोत है, जिनके द्वारा हम सीखें, उसी प्रेरणा स्रोत की जो उनके बनाए हुए जो आदर्श हैं उस पर चलते हुए आगे बढ़ते हैं। तो आपके जीवन में आपका गुरु कौन रहा है? जो
देखिए, ये कह पाना बड़ा कठिन है कि गुरु कौन रहा है, क्योंकि जब मैं इस बस क्षेत्र में जब मैं आई थी, चूँकि हम लोग तो मेडिकल के डॉक्टर थे, लिखने का शौक़ रहा था शुरू से, तो जब इस क्षेत्र में जब मैं आई थी तो बहुत ऐसे लोग मुझे मिले जिन्होंने मुझे बहुत आगे सिखाया है, बढ़ाया है। पर्टिकुलर मैं किसी एक का नाम नहीं ले सकती, लेकिन हाँ, ये बात बिल्कुल सत्य है कि जिसको बोलते हैं ना आगे बढ़ाने वाले कम लोग मिलते हैं, पीछे खींचने वाले ज़्यादा मिलते हैं। लेकिन हाँ, मेरे को भगवान की दया से बहुत ऐसे लोग मिले जिन्होंने मुझे बहुत कुछ सिखाया और मैं सीखती।
प्रेरणा स्रोत भी कुछ प्रेरणा स्रोत ऐसे हों जिनकी प्रेरणा से आपको अच्छा लगता हो?
जी, डॉक्टर बशीर बद्र बहुत अच्छा लिखते थे, मैं उनको पढ़ती थी। महादेवी वर्मा जी, मैं मंटो को पढ़ती थी। मंटो मुझे बहुत बेहद पसंद है वो मुझे एज अ लेखक। और यशपाल जी की जो पर्दा एक आई थी उनकी कथा, वो बहुत ही खूबसूरत, वो मेरे दिल को बहुत झिझोरती है, वहाँ तक पहुँच। महादेवी वर्मा जी और सुभद्रा कुमारी चौहान जी, ये ऐसे लोग हैं जिनको हमने पढ़ा है, जो जिसको कहते हैं ना कि हम जब स्कूल टाइम में और जब कॉलेज टाइम में थे तो लोग कैंटीन में रहते थे, हम लाइब्रेरी में रहते थे। तो वो वाला उनसे बहुत कुछ हमने सीखा है, बहुत कुछ लोग, मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना भी चाहूँगी कि पढ़ना बहुत ज़रूरी है। आप पढ़ते रहेंगे तो आप अपने आप ही उस दिशा में आप आगे बढ़ते रहेंगे जहाँ पे आपको जो जिस मंजिल पे आपको पहुँचना है।
जी श्वेता जी, समय तो हमेशा निकलता जाता है और सोचते हैं कि हाँ कितना समय हमको मिले, एक ऐसा सानिध्य मिले जिसके माध्यम से हम लोग उस साहित्य के उस कहते हैं सागर में गोता लगाएं जिसको हम आज तक केवल सुनते आए हैं। और चूंकि एक हमारा और हमारे दर्शकों का एक भाग्य है कि आप हमारे साथ मौजूद हैं और अपनी जो रचनाएं हैं उनसे हम लोग को रूबरू करा रही हैं, और जो रस आपकी रचनाओं के साथ मिल रहा है निश्चित रूप से हमारे दर्शक उससे गौरवान्वित हैं और उसका आनंद भी ले रहे हैं। तो पर कुछ समय भी देखना है, पर चाहता हूँ कि कुछ रचनाएं और आपके ऐसी सुनने मिले हमको, जिससे कि हमारे दर्शक यानी आपके इस जो आपका जो एपिसोड रहेगा इसको हमेशा याद करें और एक बेहतर एपिसोड के रूप में इस लोगों के सामने प्रस्तुत हो।
जी। बिल्कुल, कुछ श्रृंगार के एक दो गज़ल है मैं आप सभी के सामने पढ़ना चाहूँगी और एक दो मुक्तक मैं आपके सामने पढ़ना चाहूँगी कि इश्क की बात चली है, श्रृंगार की कवित्री हूँ, इश्क की बात फिर से वापस उसी फॉर्म में आते हैं कि इश्क करके उस हाल में हैं हम, इश्क करके उस हाल में हैं हम, दर्द गम और मलाल में हैं हम, वो हमारा ख्याल करते हैं, वो हमारा ख्याल करते हैं, अब तलक इस ख्याल में हैं हम।
जी। जी।
देखिए कितनी गलतफहमी होती है, लेकिन तब भी हम लोग जो संवेदनाएं जिसको कहते हैं उसको व्यक्त करते हैं कि इश्क करके उस हाल में हैं हम, दर्द गम और मलाल में हैं हम, वो हमारा ख्याल करते हैं, अब तलक इस ख्याल में हैं हम, कि उनकी नज़रें हमें बताती हैं। देखिए अभी वैलेंटाइंस डे, अब नया साल आ रहा है, फिर वैलेंटाइंस डे भी आएगा, तो सुनिएगा कि उनकी नज़रें हमें बताती हैं, उनकी नज़रें हमें बताती हैं, अब भी सोलहवें साल में हैं हम, कि जिसका दे वो जवाब लौट गए, जिसका दे वो जवाब लौट गए, आज भी उस सवाल में हैं हम। आखिरी गज़ल का शेर है कि जश्न हिजरा मना रहे हैं रोज़। जश्न हिजरा का मतलब होता है सेपरेशन। जश्न हिजरा मना रहे हैं रोज़, लोग समझे विसाल में हैं हम, कि इश्क करके उस हाल में हैं हम, दर्द गम और मलाल में हैं हम, वो हमारा ख्याल करते हैं, अब तलक उस ख्याल में हैं हम। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। एक दो मुक्तक और मैं आप, आप, अ, इजाज़त दे तो मैं पढ़ दूँ?
जी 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 नहीं नहीं, बिल्कुल बिल्कुल इजाज़त है, हमारा तो उठने का मन ही नहीं कर रहा है। <laughs>
<laughs> जी जी बिल्कुल। कि हम्म, अकेले बैठती हूँ जब तुम्हारे बाद भी अक्सर,
ठीक,
तुम्हारे बाद भी अक्सर तुम्ही से इश्क करती हूँ, तुम्हारे बाद भी अक्सर तुम्ही से इश्क करती हूँ, हर एक इंसान से छुप कर तुम्ही से इश्क करती हूँ, तुम्हारे बाद भी अक्सर तुम्ही से इश्क करती हूँ, हर एक इंसान से छुप कर तुम्ही से इश्क करती हूँ, मैं रहती हूँ ज़माने में ज़माने के तरीके पर, मैं रहती हूँ ज़माने में ज़माने के तरीके पर, मगर अंतस में मैं खुलकर, मगर अंतस में मैं खुलकर तुम्ही से इश्क करती हूँ, तुम्हारे बाद भी अक्सर तुम्ही से इश्क करती हूँ। एक आखिरी जाते जाते एक मुक्तक आप सभी के नाम, श्रृंगार की कवित्री हूँ तो प्रेम की बातें करके वापस जाऊंगी, और साल भर आप सभी एक दूसरे से ऐसे ही प्रेम कीजिए, ऐसे ही, आ, आ, खुश रहिए।
जी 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 हाँ जी जी
सुनिएगा। तुझो परवाज दे देता, ये सभी युवा के लिए है ये, आ, हम्म, अच्छा आप युवा हैं, ठीक है <laughs> बिल्कुल।
हम्म, हम भी पढ़ेंगे।
आ, सुनिएगा। तुझो परवाज दे देता यकीनन मैं चली आती। जो लोग रूठे हैं ना वो मान जाएंगे, साल भर अब, अब बीत गया ना, अब सुनिएगा कि जो तुझो परवाज दे देता यकीनन मैं चली आती, कोई अंदाज दे देता यकीनन मैं चली आती, गुजारी है विरह मैंने तेरी ही इंतजारी में, गुजारी है विरह मैंने तेरी ही इंतजारी में, अगर आवाज दे देता, अगर आवाज़ दे देता यकीनन मैं चली आती, कोई अंदाज दे देता यकीनन मैं चली आती। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का।
श्वेता जी, नंबर्स के लिए दो लाइन जरूर बोलूँगा, नंबर्स आने वाला है, दो लाइन और आपके मुँह से सुनने चाहेंगे कि नंबर्स पे क्या कहना चाहेंगे
नव वर्ष आप सभी के लिए बहुत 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 मंगलमय हो।
आने वाला।
जो लोग रूठे हैं, जो लोग बिछड़े हैं, वो वापस मिल जाएं, ऐसी दुआ करती हूँ मैं। और कोरोना का देखिए, अभी कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है। अब कवित्री भी हूँ और डॉक्टर भी हूँ, इसलिए सलाह दे रही हूँ कि आप सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए, अपना बहुत ख्याल रखिए, मास्क ज़रूर लगाइए, सैनिटाइज ज़रूर कीजिए और खूब ऐसे ही नौ वर्ष आप सभी के लिए बहुत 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 अच्छी खुशियाँ लाए, जो इन दो सालों में बहुत कुछ सबने बहुत कुछ झेला है। ईश्वर से आप सभी के लिए यही प्रार्थना करूंगी कि आप हमेशा स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और प्राइम टीवी देखते रहिए, सुनते रहिए और मेरी तरफ से लिखते रहिए, पढ़ते रहिए। आदत बहुत अच्छी है।
तो ये थी हमारे साथ डॉक्टर श्वेता श्रीवास्तव मधुर, जो कि जिन्होंने अपनी कुछ रचनाएं हमको सुनाई हैं, जिस रचनाओं से आज जो हमारी शाम थी बहुत खुशनुमा हो गई है, सुरमई हो गई है। और ये कहते हैं ना कि अगर कोई संग में बैठता है तो कुछ पुराने अंदाज भी वापस हो जाते हैं, कुछ पुरानी चीज़ें भी याद आ जाती हैं। तो जैसा वो श्रृंगार रस से लिखती हैं, तो कुछ इसी कुछ पंक्तियों तक मैं भी इस कार्यक्रम को विराम दूंगा कि तुम बिन फिजा उदास है, तुम बिन फिजा उदास है, जमी आसमां उदास है, तुम बिन फिजा उदास है, जमी आसमां उदास है, अखियां ढूंढती छवि तुम्हारी, बीणा की हर तान उदास है, अखियां ढूंढती छवि तुम्हारी, बीणा की हर तान उदास है, अधूरे तुम बिन सारे सपने, अधूरे तुम बिन सारे सपने, सतरंगी गलियां उदास है, तुम आ जाओ महक उठेगी, तुम बिन जो हर सांस उदास है।
क्या बात है, वाह वाह,
तो ये जो एक शाम गजलों के नाम ये हमारा कार्यक्रम रहा और बहुत अच्छी रचनाएं हमको सुनने की मिली और इनकी रचनाओं के साथ आपने देखा किस तरह से मैं भी एक प्रकार से कुछ मेरे अंदर भी होने लगा और मैंने भी कुछ रचनाएं पढ़ी हैं। तो अच्छा कार्यक्रम रहा और बहुत बेहतर लगा। श्वेता जी का बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने अपने अमूल्य समय में से निकाल कर हमारे दर्शकों को वो रचनाएं सुनाई, जिससे उनके साल जो ये साल जा रहा है, कुछ अनुभव रहा है, कुछ दर्द रहा है, वो भी कम होगा और साथ ही साथ जो नया साल आने वाला है वो भी नई ताजगी के साथ, नई ऊर्जा के साथ और नए उत्साह के साथ जन्म लेगा।
बहुत।
नमस्कार।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।